दोस्तों यार VU की तरफ से जो है Qled की प्रीमियम टीवी लॉन्च हो चुकी है। यहाँ भी इस जो स्क्रीन साइज़ है इसकी वो 75 इंच की देखने को मिलती है और ultra HD 4K की रेजोल्यूशन के साथ आता है ये एंड्रॉयड टीवी। वहीं पे जो डिज़ाइन है इसकी काफ़ी जो है प्रीमियम देखने को मिलती है, काफ़ी यहाँ पे जो है फ्यूचरिस्टिक भी है, बहुत ही कम बेजल्स देखने को मिलते हैं। इस टीवी में जो है क्वांटम डॉट की टेक्नोलॉजी दी गई है, जिसकी मदद से इसमें आप जो है डॉल्बी विजन और एच डी आर टेन जैसे सभी फॉर्मेट्स को एंजॉय कर पाओगे। जो इसमें स्पीकर्स दिए गए हैं वो जो है 40 वॉट के आउटपुट के साथ आते हैं। टोटल चार स्पीकर्स हैं जो कि बॉक्स टाइप के स्पीकर्स हैं, जो कि डॉल्बी एटमॉस के साथ आते हैं। तो यहाँ पे आप सभी को साउंड का सिस्टम यहाँ पे काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। Clear and powerful audio quality इसमें आप एंजॉय कर पाओगे। वहीं पे इस टीवी में जो है इंटेलिजेंट कंटेंट का ऑप्शन मिलता है। इस टीवी में आप सभी ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स को एक्सेस कर पाओगे। ये एक एंड्रॉयड टीवी है, स्टॉक एंड्रॉयड है, सो आप सभी को जो है गूगल प्ले स्टोर मिलता है, वहाँ से आप बहुत सारी एप्लीकेशंस को भी डाउनलोड कर पाओगे और एक्सेस कर पाओगे। Netflix, Prime Video, Disney plus Hotstar, YouTube जैसे सभी एप्लीकेशंस इसमें चलती हैं एंड आप सभी को जो है जो भी आप वेब सीरीज़ या कंटेंट ढूंढ रहे हो वो सब कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जो डिज़ाइन है इसकी वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। ग्रे बेजल के साथ आता है। जो इसका फ्रेम है वो मेटल का है, स्टैंड भी आपको मेटल देखने को मिलता है। सो यहाँ पे आप सभी को जो है डिज़ाइन में तो ये बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है। वहीं पे ये गेमिंग के लिए भी काफ़ी सही रहता है क्योंकि इसमें गेमिंग मोड भी दिया गया है और पावरफुल प्रोसेसर मिलता है जो कि 64 बिट का क्वाड कोर प्रोसेसर है। टोटल दो जी बी की रैम मिलेगी और सिक्सटीन जी बी की जो है इंटरनल स्टोरेज इसमें प्रोवाइड की गई है ताकि आप एप्लीकेशन वगैरह को डाउनलोड करो तो उनको स्टोर भी इजीली कर पाओगे। जो लॉन्च ईयर है इस टीवी का वो 2022 है। अभी इसी ईयर जो है ये रिसेंटली लॉन्च हुआ है और फ्लिपकार्ट पे आपको ये देखने को मिल जाता है। ये जो टीवी है वॉल माउंट के साथ आता है, इंक्लूडेड है, आप सभी को सेपरेटली जो है बाई करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। वीडियो फीचर्स की बात करें तो आप सभी को बता दूं 60 हर्ट्ज़ का जो है यहाँ पे रिफ्रेश रेट मिलता है डिजिटल नॉइज़ फिल्टर के साथ में, और वहीं पे ए आई पिक्चर बूस्टर भी मिल जाता है जो कि बूस्ट करता है पिक्चर क्वालिटी को। H D R ten, Dolby Vision H D और एच एल जी जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। और वहीं पे ऑडियो फीचर्स की बात करें तो टोटल चार स्पीकर्स मिलेंगे इस टीवी में जो कि बॉक्स टाइप के स्पीकर्स हैं और Dolby Atmos, Dolby digital audio का भी सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। 40 वॉट का आउटपुट यहाँ पे मिलता है और जो है आपको सभी साउंड मोड्स भी मिल जाते हैं इस टीवी में। Dolby Atmos, Dolby digital audio, surround visualizer जैसे यहाँ पे अदर ऑडियो फीचर्स भी दिए गए हैं। इस टीवी में ब्लूटूथ मिलता है, ब्लूटूथ से आप सभी वायरलेस जो है डिवाइसेस को कनेक्ट कर पाओगे और वहीं पे दो जो है यूएसबी के पोर्ट्स मिल जाएंगे, तीन एचडीएमआई के पोर्ट्स मिलते हैं इस स्मार्ट टीवी में। और जो पावर कंजम्पशन है ज़्यादा ही रहेगा क्योंकि इसका जो स्क्रीन साइज़ है वो 75 इंच का है, यानी बड़ा टीवी है। तो आप सभी को जो है इसमें 225 वाट का पावर कंजम्पशन देखने को मिल जाता है और वहीं पे 0.5 वाट का स्टैंड बाई जो है इसका पावर कंजम्पशन है। अब बात करें फाइनली प्राइस की, तो one lakh nineteen thousand nine hundred ninety nine rupees इस टीवी का प्राइस हमें देखने को मिलता है। और फ्लिपकार्ट पे आप इसे जो है परचेस कर सकते हो, वहाँ अभी कमिंग सून दिखा रहा है तो जल्द ही वहाँ पे ये आ जाएगा। और अगर परचेस करना चाहो एक प्रीमियम टीवी VU की तरफ से जो कि काफ़ी बड़े स्क्रीन साइज़ में आए, तो ये टीवी आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। 2022 का एकदम लेटेस्ट टीवी है। सो आप सभी को कैसा लगा ये टीवी ज़रूर से बताना अपने ओपिनियन शेयर करते हुए कमेंट बॉक्स में। और वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना चैनल पर नए हो तो। मिलता हूँ आप सभी से अगले वीडियो में।